FIR Hindi movie समीक्षा। FIR Faizal Ibrahim Raiz 2022 की तमिल भाषा की crime thriller film है, जिसे Manu Anand ने अपने निर्देशन में लिखा और निर्देशित किया है और VV Studioz के बैनर तले vishnu vishal, Shubhra और Aryan Ramesh द्वारा निर्मित है। फिल्म में vishnu vishal, Gautham Vasudev Menon, Manjima Mohan, Reba Monica John, Raiza Wilson और Gaurav Narayanan हैं। संगीत अश्वथ द्वारा रचित है और प्रसन्ना जी के द्वारा संपादित है। फिल्म 11 फरवरी 2022 को रिलीज हुई थी और इसे आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली और यह एक महत्वपूर्ण और व्यावसायिक सफलता बन गई। चेन्नई के ट्रिप्लिकेन में रहने वाले आईआईटी मद्रास के स्वर्ण पदक विजेता इरफान अहमद अपने दोस्तों और मां प्रवीणा बेगम, जो पुलिस उपनिरीक्षक हैं, के साथ रहते हैं। वह अर्चना कृष्णमूर्ति के साथ रिश्ते में है, जो दिल्ली में पीएचडी कर रही है, और एक जूनियर वकील प्रार्थना रमन से भी उसकी दोस्ती है। इरफान एक परफ्यूम फैक्ट्री में अंशकालिक काम करते हुए असफल रूप से नौकरी के साक्षात्कार में भाग लेते हैं। साक्षात्कारों के दौरान अपने धार्मिक विश्वासों के बारे में पूछे जाने से तंग आकर इरफान ने एक पूर्णकालिक इत्र व्यवसाय में शामिल होने का फैसला किया, जिसका नेतृत्व पेरुमल और उनके बेटे कार्तिकेयन कर रहे हैं। वह रसायनों की खरीदारी के लिए देश के विभिन्न स्थानों पर जाते हैं। हैदराबाद से वापस आते समय इरफान का सेलफोन खो गया। इस बात से निराश होकर कि उसकी चेन्नई की उड़ान छूट सकती है, इरफान ने गलती से हवाई अड्डे के अधिकारियों को धमकी दी कि वह हैदराबाद पर बमबारी करेगा, जिसके कारण उसकी गिरफ्तारी हुई, लेकिन वह रिहा हो गया और चेन्नई पहुंच गया। बाद में उसी हवाई अड्डे पर एक बम विस्फोट हुआ, जिसमें कई लोग मारे गए। अगले दिन इरफान का फोन बम विस्फोट स्थल पर पाया गया और इरफान को फिर से गिरफ्तार कर लिया गया। उन्हें एनआईए सलाहकार अजय दीवान के आदेश के तहत हिरासत में लिया गया है। उनसे एनआईए अधिकारी अनीशा कुरैशी और एक निम्न रैंकिंग पुलिस अधिकारी गुणशेखर द्वारा पूछताछ की जाती है। माना जाता है कि इरफान मोस्ट वांटेड आतंकवादी है, जिसका नाम अबू बक्र अब्दुल्ला है। परिणामस्वरूप उसे आतंकवादी करार दिया जाता है, मीडिया द्वारा उसे दुष्ट अवतार के रूप में चित्रित किया जाता है और पुलिस हिरासत में यातना झेलनी पड़ती है।
इरफान के लिए खेद महसूस करते हुए प्रार्थना ने उसका प्रतिनिधित्व करने का फैसला किया और प्रवीणा बेगम को उससे मिलने के लिए लाया। हालांकि उन्हें इरफान से मिलने के अधिकार से वंचित कर दिया गया है। दमा की मरीज होने के कारण प्रवीणा सार्वजनिक अभियोजन से उत्पन्न अपमान के कारण एक हमले से बेहोश हो जाती है। पुलिस की कड़ी निगरानी में इरफान को अस्पताल में अपनी मां से मिलने की अनुमति दी गई है। हालांकि वह पुलिस हिरासत से भाग जाता है और पाता है कि प्रवीणा बेगम की मृत्यु हो गई है, जिससे इरफान तबाह हो गया और अस्पताल से भाग गया, जहां उसकी मुलाकात डॉक्टर जाजी के बेटे रियाज से होती है, जो इरफान को आतंकवादी हमले को रोकने के लिए सरीन गैस बनाने के लिए मनाता है और प्रेरित करता है। इरफान ऐसा करता है, जिसका अंततः डॉक्टर जाजी पर परीक्षण किया जाता है जब वह कारखाने का दौरा करता है और यह देखकर चौंक जाता है कि क्या हो रहा था। अनीशा वहां पहुंचती है और इरफान और रियाज को घेर लेती है, लेकिन कार्तिकेयन द्वारा उसे चाकू मार दिया जाता है, जिससे पता चलता है कि वह असली अबू बकर अब्दुल्ला है। जब बम सक्रिय हो जाता है तो अबू बकर बम को सक्रिय करता है और अपने गुर्गे को इरफान को मारने के लिए कहता है, क्योंकि उसके पास उसका कोई उपयोग नहीं है। लेकिन इरफान गुर्गे पर काबू पाता है और उसे मार देता है, जहां यह पता चलता है कि इरफान वास्तव में एक अंडरकवर एनआईए एजेंट है और इंतजार कर रहा था। अबू बकर को छिपने से बाहर निकालने में कई साल लग गए। अर्चना, जो एक अंडरकवर एनआईए एजेंट भी है, फैक्ट्री में पहुंचती है और रियाज को खत्म कर देती है, जबकि इरफान अबू बकर को मार देता है। अजय दीवान के आदेश के तहत गुणशेखर और पुलिस ने कारखाने को घेर लिया। रक्षा मंत्री से अनुमति मिलने के बाद सरकार द्वारा स्वीकृत ड्रोन कारखाने पर एक सैन्य मिसाइल दागता है। अर्चना इरफान को फैक्ट्री छोड़ने के लिए मनाने की कोशिश करती है, क्योंकि फैक्ट्री नष्ट होने वाली है। हालांकि वह मना कर देता है, क्योंकि वह सरीन गैस की सक्रियता को रोकना चाहता है। मिसाइल से फैक्ट्री को नष्ट कर दिया गया, जिससे इरफान की मौत हो गई। गैस हमले को रोकने के लिए अजय दीवान को बधाई। यह पता चला है कि पूरे ऑपरेशन की योजना अजय दीवान ने बनाई थी, जिसके बारे में बहुत कम लोगों को ही पता था। उन्हें केमिकल इंजीनियरिंग पृष्ठभूमि वाला एक अधिकारी मिला और उन्होंने अपने पिछले जीवन को मिटाकर उसका नाम इरफान अहमद रखा। अर्चना की मदद से इरफान अबू बकर को भारत लाने के लिए अबू बकर के केमिकल इंजीनियर अशरफ को खत्म कर देता है।
यह भी पता चला है कि इरफान वास्तव में कारखाने में मिसाइल हमले से बच गया था और एक अन्य मिशन पर है, जहां उसका असली नाम Faizal Ibrahim Raiz FIR बताया गया है।